विवाह व्यवस्था अपने आप में ना दैवीय व्यवस्था है, ना शाश्वत व्यवस्था है। फ्रेडरिक एंजल्स के हिसाब से विवाह व्यवस्था इसलिए शुरू हुई ताकि हम संपत्तियों के वैध उत्तराधिकारी प्राप्त कर सकें। स्पष्ट हो गया। अब इस कंसेप्ट में क्या लग रहा है कि पत्नी की भूमिका बहुत स्वाधीन व्यक्ति की है या केवल संपत्ति के उत्तराधिकारी को पैदा करने वाली मशीन की भूमिका है? उतनी भूमिका है। तुम चुपचाप मेरा संपत्ति का उत्तराधिकारी पैदा करो, उसको पाल पोस के बड़ा करके मुझे सौंप दो, बस यही काम है। इसलिए दुनिया भर के अधिकांश समाजों में महिलाएं चूल्हा चौका ही करती हैं, घर के बाहर के अधिकार कम मिलते हैं उनको। यही सब कहानियां पीछे हैं और यही बात आपको इस उपन्यास में थोड़ी बहुत नजर आ जाएगी। मतलब कुल वधू, कुल माता, ये सब शब्द क्यों देते हैं? ताकि महिलाओं को अपने उस हीन स्थिति को भी जस्टिफाई करने का मौका मिल जाए। जैसे इंटरव्यू होता है Ias का, हम जब मॉक इंटरव्यू लेते हैं ना, कभी कभी क्या होता है, कोई लड़की आई मॉक इंटरव्यू देने, उससे पूछा आपकी हॉबीज क्या है? जी मेरी हॉबी कुकिंग है। कुकिंग हॉबी देख के लगता है कि हॉबी है कि मजबूरी है, समझ नहीं आ रहा। मतलब किसी लड़की की हॉबी कुकिंग हो तो थोड़ा डाउट हो जाता है। हाँ, लड़के की तो बड़ी प्रसन्नता होती है कि कोई लड़का भारत में कुकिंग कर रहा है, ये अपने आप क्रांति है। लड़का किचन में जाए तो माँ क्या बोलते, बेटा तू नहीं, तू नहीं, तू नहीं, तेरी बहू आएगी, तू तू बाहर निकल, बाहर निकल, अभी तेरी बहन करेगी, तेरी माँ कर रही है, बाद में तेरी बहू करेगी। किसी और घर में किसी बच्ची को ट्रेनिंग मिल रही होगी, विश्वास रख, वो आएगी, वो तेरा चूल्हा चौका संभालेगी। तू तो बैट बॉल ले, बाहर जाके बॉल से हिंसा कर, वही हिंसा आगे चल के घर के अंदर करनी होगी, उसका अभ्यास कर। तो ये ट्रेनिंग जो घर के अंदर मिलती है वो ये ट्रेनिंग है। समझ में आ रहा है? तो कुल वधु, कुल माता, कुल नारी, ये सब ढकोसले हैं, कुछ नहीं धरा इन चीजों में। ये सिर्फ इसलिए है कि किसी को बेवकूफ बनाओ तो प्यार मोहब्बत से बनाओ। देखिए, अगर आपको किसी का शोषण करना हो, किसी का तो किया ही होगा आप लोगों ने शोषण, जीवन में कभी तो किया ही होगा, नहीं किया आज तक किसी का शोषण? ये आप नहीं बता पाएंगे, ये वो बताएगा जैसा किया है, क्योंकि शोषक वर्ग को आमतौर पर एहसास नहीं होता। वो कोई भी हो सकता है, वो आपके घर का कोई जो सेवा करने वाला व्यक्ति हो, डोमेस्टिक हेल्प हो, वो भी हो सकता है। कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसकी कमजोर स्थिति का फायदा उठा के आपने उससे कुछ ऐसा करवा लिया जो वो अन्यथा न करता, उसने इसलिए कर दिया क्योंकि आप ताकतवर हैं। ऐसा कोई ना कोई एग्जाम्पल तो आपके पास होगा ही होगा। तो कहते हैं कि शोषण दो तरीके से होता है, एक मारपीट के होता है, करिए काम, करिए काम, तो लोग करते ही उसमें डर जाते हैं, लेकिन तब वो ताक में रहते हैं कि एक दिन मालिक सोया हुआ मिल जाए, बस। एक दिन मालिक सोया हुआ है, दरवाजा खुला रह गया, नौकर को या दास को पता लग गया। दो दास उठे, हथौड़ा वथौड़ा उठाया, बड़े वाला जो इतना बड़ा होता है, जो इस फ़िल्म में था केजीएफ में वैसे वाला हथौड़ा। चुपचाप दबे पाँव गए और एक मारा और मालिक का रस बाहर निकल गया पूरा। फवारा फूटा रक्त का और मालिक खत्म। इस शोषण में ना मज़ा नहीं है। इसमें शोषक व्यक्ति दबाव में रहता है कि किस दिन मामला उलट जाएगा। सबसे अच्छा शोषण है जब आप इस तरह से प्यार मोहब्बत से शोषण करें कि शोषित व्यक्ति को भी मज़ा आने लग जाए। जैसे महिलाओं का होता है। प्यार मोहब्बत से। तुम तो घर की लक्ष्मी हो लक्ष्मी हो लक्ष्मी हो, चलो बर्तन धो दो। अब ये जो है ना, इसकी बात ही अलग है भाई, तुम घर की लक्ष्मी हो, तुम घर की सरस्वती हो, लेकिन पढ़ने मत जाना स्कूल में। तुम हो सरस्वती, पर स्कूल मत जाना। तुम लक्ष्मी हो, पर पैसे का हिसाब पूरा हमें दे देना। दस रुपए तुम्हारे डिस्क्रिप्शन में है। बैंगन खरीदना हो, गोभी खरीदनी हो, पूछने की भी ज़रूरत नहीं दस रुपए तक। दस रुपए के ऊपर पूछ लेना एक बार। घर की चाबियाँ तुम्हारे पास हैं, बस खोलना मत कुछ। चाबी तुम्हारे पास रहेगी। ऐसा मूर्ख बना रखा है औरतों को सभ्यता ने, इतना मूर्ख बना रखा है, और वो उससे खुश हैं कि है घर की चाबी मेरे सासू ने मुझे दे दी है, कितना भरोसा करती है मेरे ऊपर। एक बार खोल के देखो ना अलमारी, तब समझ में आएगा। खोलो मत, बस चाबी लेके घूमते रहो। कौन उठाएगा चाबी इतनी भारी? तुम उठाओ। ये है खेल। मुझे पता है आपके मन में ये आ रहा है कि ये सारी क्रांति हमारे जमाने में करवा के मानेगा। ये तो हो के रहेगा, उस खतरनाक लपकती अग्नि लीक का मामला है। <laughs> जो रुकती नहीं है, एक बार शुरू होने के बाद कहाँ रुकेगी, अब तो ये चल के रहेगी। भाव समझिए, विवाह व्यवस्था शोषणकारी व्यवस्था है, मार्क्सवाद ऐसा मानता है। इसलिए मार्क्स ने कहा कि जो साम्यवाद आएगा, जो कम्युनिज्म है, उसका आइडियल स्टेट है, उसमें विवाह व्यवस्था नहीं होगी। उसमें कोई भी दो व्यक्ति अपनी सहमति से साथ में रह सकेंगे और सहमति नहीं है तो साथ रहने को बाध्य नहीं होंगे। हमारे समाज में जिन दो में प्रेम है वो साथ रहना चाहें तो समाज में आग लग जाती है, जो साथ में है साथ ना रहना चाहें तो आग लग जाती है। अजीब हाल है भाई कि दो लोग साथ रहना चाह रहे हैं, बाकी सारे चाचा मामा फूफा सब उठ खड़े हुए, वो अपने अपने जीवन से परेशान है, उनको लग रहा है कि ये कैसे खुश हो सकते हैं। पूरा गाँव उठ के आ गया कि गोत्र समान है, वैदिक काल में इसकी और हमारी गाय साथ बनती थी, शादी कैसे हो जाएगी इनकी। तो इसलिए विवाह व्यवस्था बुरी व्यवस्था है, ऐसा मार्क्सवाद मानता है।
इसलिए गोदान के अंत में जब मेहता मालती दिखेंगे तो मार्क्सिस्ट लोग बोलते हैं, यही मार्क्स ने कहा था, विवाह मत करना, को लिविंग में रहना, ये को लिविंग है। मार्क्सवादी बड़े समझदार होते हैं, पर कभी कभी गधापन किसी में भी आ जाता है। तो गोदान का अंत देख के उनके अंदर गधेपन का वो प्रभाव जाग गया है और ऐसी व्याख्याएं कर बैठे हैं। चलिए अंतिम बात है प्रैक्सिस। प्रैक्सिस मैंने बताया था एक बार। अब तक दार्शनिकों ने दुनिया को समझा है, पर हम दुनिया को बदल देंगे। तो दुनिया को केवल समझना नहीं है, दुनिया को बदलना भी है। ये जो विचार है इसको प्रैक्सिस कहते हैं। और इसी बिंदु पर दिव्या मृणाल और चित्रलेखा से बेहतर हो जाती है, क्योंकि वो फैसला करके अपनी नियति को बदलती है।